निखत जी हमारे साथ जुड़ी है। निखत जी आपका स्वागत है, इस्तकबाल।
Thank you. I am audible to you?
Yes, you are audible.
Thank you so much. अस्सलाम वालेकुम। अ, हाँ जी अमित जी।
वालेकुम सलाम। मोमिना है आप?
हाँ जी, मैं मोमिना ही हूँ और अमित जी को बताना चाहती हूँ कि मैं मोमिना ही हूँ, मैं मुस्लिम ही हूँ।
ओके, ठीक है।
हाँ। हाँ जी।
नमाजें पढ़ती हैं आप?
अ, बेशक हाँ, मैं पांच वक्त की तो कोई पाबंद नहीं हूँ, बट हाँ जैसे भी मुकर्रर वक्त होता है तो उस हिसाब से मैं पढ़ लेती हूँ, because I am a working, तो मुझे उतना टाइम नहीं मिल पाता, बट जैसे भी होता है मैं पढ़ लेती हूँ।
हम्म। ओके, कोई सूरह सुना सकती है?
अम, हाँ जी। अम, सूरह फातिहा मैं सुना सकती हूँ, गलती होगी तो माफ कीजिएगा, क्योंकि मतलब मैं प्रॉपरली उतना नहीं टाइम टू टाइम पढ़ पाती, बट औज़ुबिल्लाहि मिनश-शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकी यौमिद्दीन, व इय्याक नअबुदु व इय्याक नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लज़ीना अनअमत अलैहिम, गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दोलीन, आमीन।
हम्म। ओके। हम्म। फजर की कितनी रकात फर्ज होती है?
दो रकात फर्ज होती है फजर की।
और मगरिब की?
मगरिब की अ, सात रकात की नमाज होती है, उसमें तीन रकात फर्ज फर्ज होती है, दो रकात सुन्नत होती है, दो रकात नफिल होती है।
हम्म। हम्म। अच्छा, ठीक है। अच्छा निखत जी, अ, कब से चैनल देख रही हैं आप?
Hardly two two to three days, it's like been two to three days हुआ है मुझे, ज्यादा दिन नहीं हुआ देख के।
ओके। ओके। हम्म।
हाँ जी, बोलिए आप।
तो ये दो तीन दिन में जितना देखा आपको इस्लाम के बारे में आपकी क्या सोच है फिर अभी?
अ, इस्लाम की सोच तो मैं फ- खुल के बात करना चाहूंगी। मैं कोई यहाँ पे डिफेंड करने नहीं आई कुछ भी, या कुछ अ, मतलब कुरान की आयातें जो आपने दिखाई है तो मैंने उसको तफ मतलब let me be frankly speaking to you, Hindi में जैसे मैं बात करूँ अ, तो वैसे मेरे को कुछ ऐसा वो खासा ये नहीं है कि इस्लाम में ये आया था ये तो उसमें ऐसा ही होता है तो ऐसे क्यों है, किस लिए।
हम्म। हम्म।
अ, मेरा मानना बस इतना है कि जो चीज़ गलत है वो चीज़ गलत है। ठीक है।
तो आप मानती है जो हम बताते हैं वो सारी चीजें इस्लाम में गलत है?
अ, सब तो मैं नहीं बोलूंगी, क्योंकि जितनी आपने जो चीजें बताई है और जो मैंने सुनी है वो मुझे सही नहीं लगी।
हम्म। हम्म। क्या क्या चीजें?
ये मैं बोलूं। जैसे जैसे कि आपने सेक्स स्लेवरी के बारे में बताया था, ठीक है, लौंडियों का, तो पहले बात तो जो ये जो अल्फा मतलब जो शब्दकोश है ना, तो तो वो जो शब्दकोश है लौंडिया करके, वो जो बोलने का तरीका होता है ना वो सही नहीं होता।
हम्म। हम्म।
लौंडिया, लौंडिया बाज बोलते हैं, लाइक जो भी बोलते हैं लाइक ऐसे, वो अच्छा नहीं लगता।
हम्म। हम्म।
और जो गुलाम, गुलाम वर्ड ही अपने में एक बयान है कि भाई किसी को गुलाम बनाना आज के टाइम में, like we are Indian Muslim, मतलब हम
आप कितना पढ़ी लिखी है निखत जी?
अ, आपको क्या लगता है?
मतलब एग्ज़ैक्ट डिग्री नहीं बताना आपकी, ग्रेजुएट है, पोस्ट ग्रेजुएट है?
मैं नहीं नहीं, मैं ग्रेजुएट हूँ, मैं टेक्निकल बैकग्राउंड से हूँ, let me tell you, and मैं इंडिपेंडेंट भी हूँ, तो यस।
अच्छा। ओके, तो ये जो गुलामी वाला आपने जो अ, सुना था, ठीक है?
हाँ जी।
और ये आपको ये जो रसूलुल्लाह की हरकत थी 1 मिनट निखत जी।
Sorry to सॉरी टू इंटरप्ट, नहीं, sorry to interrupt you, let me complete first. Sorry, I am really sorry, मेरी बात सुन ले, पूरी तरीके से सुन ले, क्योंकि मैं मैं मेरे मैंने ये क्यों कनेक्ट किया है पता है क्या?
hmm. हुँ। ओके।
क्योंकि लिटरली मैं कोई डिफेंड करने नहीं आई हूँ, कोई रिलीजन को डिफेंड करने नहीं आई हूँ, या ये भी बोलने नहीं आई हूँ कि आप कौन सा रिलीजन फॉलो करते हो, मुझे उससे कोई ये नहीं, मतलब नहीं है।
हुँ। हुँ।
Because मेरा मानना जैसे कि हम में खुद में एक बीइंग अ मैं ह्यूमैनिटी में बिलीव करती हूँ, let me speak that.
हुँ। तो आप आप मुस्लिम नहीं है ना फिर? ह्यूमैनिटी पे अगर आप बिलीव करोगी, तो आप फिर मुस्लिम नहीं रहोगी ना? क्योंकि जो मुसलमान होगा और इस्लाम पे चलेगा, उसके अंदर ह्यूमैनिटी रह ही नहीं सकती है।
हम्म हम्म
फिर वो स्लेवरी को डिफेंड करेगा, वो चाइल्ड मैरिज को डिफेंड करेगा, वो दूसरों को अपने से कमतर डिफेंड अ, क कमतर समझेगा, अपने आप को सुप्रीम समझेगा।
हम्म
वो ये चाहेगा कि पूरी दुनिया जो है वो उस पे इस्लाम का रूल आ जाए, चोर के हाथ काट दिए जाए।
हम्म हाँ हाँ जी।
है ना? तो ये तो ह्यूमैनिटी फिर नहीं है।
ये जो आप बात, ये आप जो बोल रहे हैं ना, ये मैं एग्री कर लेती हूँ।
हुँ।
I am not denying the fact what you are telling, that is correct कि इस्लाम में ऐसे बोला जाता है और ये मुझे भी पता है।
hmm. हुँ।
मैंने कभी किसी को इस्लामी दावत दी भी नहीं है, फ्रैंकली स्पीकिंग, मैंने नहीं किसी को दी।
हुँ। हुँ। तो आप क्यों है फिर? फिर आप इस्लाम में क्यों है जब आपको इतनी सारी चीज़ें पता है, आपने हमारी स्ट्रीम भी देखी है, तो आप फिर अभी भी मुस्लिम क्यों हैं?
मैं
आप आप सिर्फ़ एक इंसान रह सकती है।
मैं सुनिए तो सही, मेरे को कुछ कहना है।
हुँ। हुँ।
आयशा जी से शायद आपने बात की थी, तो मैंने आपका वो वीडियो सुना था, वो एक डॉक्टर है, लेट मी, तो शायद आपको याद है।
हुँ। हुँ।
तो एक चीज उन्होंने भी बोली, हाँ डॉक्टर आयशा जी, तो उन्होंने भी बहुत सारी बातें बोली थी, and she is very openly telling you lots of thing.
जी, डॉक्टर आयशा।
उन्होंने कुछ चीजें अब्यूज भी की थी, मुझे उससे कोई प्रॉब्लम भी नहीं है, it's like normal things, कोई बड़ी बात नहीं है वो।
हुँ।
बट मुझे कहना ये है कि वही चीज है कि हम पेरेंट्स को नहीं समझा सकते, and being a girl, Muslims लोगों में बहुत सारी चीजें लड़कियों को लेके कि आपको strictly you have to follow means you have to follow.
हुँ।
And जो ये शौहर वाली जो आपने एक बात बताई थी ना, फरिश्ते बीवी अगर तैयार नहीं होती है तो लानत भेजते, या दैट इज ट्रू।
हुँ। हुँ।
ये बहुत है ना आम बात है, बहुत आम बात है, लड़कियों को ऐसे बोल दिया जाता है कि करो।
हुँ। हुँ। हाँ।
एंड मैं एजुकेटेड हूँ, एंड पर्सनली मेरी ये राय है कि मैं एक एजुकेटेड पर्सन के साथ शादी करूँ जो सेक्युलरिज्म में बिलीव करे और डोमिनेटिंग ना हो रिलीजन को लेके, कल्चर को लेके।
हुँ।
Muslims guys are like that, पढ़े लिखे हैं पर इलिटरेट मतलब रिलीजन फॉलो करना है नहीं है, बातिल तौर से जहनीत नहीं है, अलबत्ता मैं यही बोलूंगी।
hmm. हुँ। ज़हनियत ज़हनियत बेकार है। हुँ।
और ये जो आप बोल रहे हैं ना, बहुत सारे मुस्लिम्स लोग हैं माइनॉरिटी में इसके लिए, क्योंकि उन्होंने तजुर्बे से कुरान शरीफ पढ़ा ही नहीं है, उनको तजुर्बा ही नहीं पता है।
हुँ।
तजुर्बे से पढ़ा जाए तो फिर वो मुखल्लिस तौर पे उनको बयान समझ में आएंगे। और बहुत सारे लोग तो मौलाना की बात कर लेती हूँ मैं, जो मुफ्ती है जो भी है, वो भी इतना कोई इस्लाम अच्छे से फॉलो नहीं, आज के डेट में इस्लाम को अच्छे से फॉलो कर ही नहीं सकता, बहुत सारी चीजें हैं।
हुँ। हुँ।
और हम इंसान हैं, हमारी कुछ अ, ज- मतलब ख्वाहिशात होती है जो भी है, लाइक खाना है पीना है, यार इतना पॉसिबल नहीं है सब कुछ फॉलो कर पाना।
हुँ।
दीन के साथ साथ दुनिया पेट भी भरना है ना, तो आपको हाथ पैर तो मारने पड़ेंगे। घर बैठे बैठे तो सब कुछ नहीं मिलेगा आपको। और ये जो एक, let me highlight one more point to you, एक अबॉर्शन नहीं करना, यार ये चीज नहीं समझ में आती।
हुँ। हुँ।
हम बच्चा पैदा करने की मशीन नहीं है, समझ रहे हो ना।
बहुत ज़बरदस्त, बहुत ज़बरदस्त।
और और एक बात मेरे को आपको,
लेकिन इस्लाम तो आपको बच्चा अ, अपना निखत जी, इस्लाम तो आपको बच्चा पैदा करने की ज़मीन ही समझ अ, मशीन ही समझता है क्योंकि वो आपको कुरान में आपको खेती कहता है।
हाँ हाँ
आप खेती हैं।
हाँ, जैसी आ- औरत आपकी फसल वैसी आपकी नस्ल, ये बात है, सही बोल रही हूँ मैं, अगर आप एग्री करो तो।
हाँ। हुँ।
क्योंकि ऐसा है, मैं मतलब मैं मतलब जो- मैं मतलब मैं आपकी बातों को डिनाई तो नहीं करूंगी बिकॉज इट्स अ लॉजिकल। और ये जो जैद पटेल की भी जो बात थी वो भी मैंने सुनी, और मैंने आपका वो वीडियोस भी देखे, आपने क्यों इस्लाम को छोड़ा, क्या रीजन था, आप देवबंदी, मतलब बहुत कुछ आपने बताया, मतलब बहुत कुछ ना सब नहीं बोलना है मुझे।
हुँ। हुँ। हुँ।
बट ना मुझे, मेरे को भी सही बोलूं तो ना लॉजिकल थिंकिंग आज के डेट में लॉजिकल थिंकिंग में वो देखा जाए तो वो पॉसिबल नहीं। पुराने जमाने में होता था वो तब की बात है, बट अगर अभी नए जमाने की दौर की बात करें तो ये सब चीजें फॉलो करना पॉसिबल ही नहीं है।
हुँ।
और रिलीजियस वे में चलना, मैं आप मेरी बात सुनो, मैं फिर से बोल रही हूँ, रिलीजियस वे में चलना इट्स नॉट पॉसिबल यार।
हुँ।
और आपको पीस चाहिए ना जिंदगी में जीने के लिए, तो प्लीज यार दो लोगों को जज करना बंद कर दे।
हुँ।
मैं आपके लिए नहीं बोल रही हूँ, मैं जनरल वे में बोल रही हूँ, क्योंकि वो हिंदू मुस्लिम की बात नहीं, लोग इतने जज
हुँ। ये इस्लाम को कहना चाहिए आपको। इस्लाम ही जज करता है हर चीज़ में।
नहीं। हाँ ठीक है, इस्लाम की भी बात नहीं है, इस्लाम में भी है और और भी लोग हैं।
हुँ।
मैं फ्रैंकली एक बात बताऊँ, it is not about Islamic religion only.
हुँ।
मैंने हिंदू बंदे भी है और भी लोग हैं को भी मैंने देखा है, लाइक ना यार वो बहुत जजमेंटल होते हैं।
हुँ।
मतलब it is not about a religion purpose, it is about कि अ, हाँ बोलो।
hmm. देखो एक चीज़ मैं आपको करेक्ट करता हूँ। 1 मिनट 1 मिनट 1 मिनट मैं आपको मैं आपको करेक्ट करता हूँ। देखो एक होता है कि पर्सनल लेवल पे कोई रिलिजन का मानने वाला है, उसके अंदर ख़ामियाँ हैं, ठीक है? तो पर्सनल लेवल पे तो आपके भी बहुत सारे ख़ामियाँ होंगी, मेरे में तो बहुत ज़्यादा है, बाकी लोग में भी रहती है, ठीक है? हम जजमेंटल भी हो जाते हैं, हम हम गलत चीज़ों को भी सही मान लेते हैं, सही चीज़ों को गलत कहते हैं, ये तो एक पर्सनल लेवल पे होता है।
बेशक। हम्म हम्म हम्म
लेकिन यहाँ पे जो मेन मुद्दा है और आपने जो स्ट्रीम जॉइन की है और जो हमारा चैनल है, वो ये है कि ये जितनी बातें आपने बताई मुस्लिमों को लेके या अ, बाकी चीज़ें आपने मुल्ला मौलवियों की बात की, तो ये तो ये सोच ये आउटडेटेड सोच तो आ रही है इस्लाम की वजह से ना।
हम्म नहीं नहीं, बात आपकी सही है क्योंकि इस्लाम में वही तो, जैसे भेड़ बकरियों को कैसे भरते हैं ना, जिनको पता नहीं होता है कि वो क्या चल रही, बस चल रही है।
हुँ। हुँ।
समझ रहे हो ना मेरी बात? तो आप समझ आप, आप
तो क्या आप उस भेड़-बकरी का हिस्सा रहना चाहती है या आज़ाद होना चाहती है?
आजाद तो मेरे को लगता है हम पहले से ही है, मुझे नहीं लगता कि हम भेड़ बकरी ऐसा है।
नहीं है। आप अपनी बात करिए, बहुत से लोग आज़ाद नहीं है अभी भी।
नहीं नहीं, मैं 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 मेरी बात करूंगी, मैं मेरी ही बात करूंगी। मैंने कोई मैं, मैं मतलब मैंने ऐसे मुस्लिम हटा नहीं दिया है, मैं ये नहीं बोलूंगी।
हुँ।
इट इज जस्ट हम एक रिलीजन में हैं, for a name sake, let me tell you, for a name sake it is there.
हुँ। hmm.
And बाकी जो चीजें मुझे
नहीं, नेमसेक के लिए भी नेमसेक के लिए भी देखिए इधर प्रॉब्लम आ जाती है।
नहीं, मैं एग्री कर लेती हूँ आपकी बात भी, बट हाँ।
नेमसेक के लिए सुनो ना निखत जी निखत जी 1 मिनट रुको ना। नेमसेक के लिए भी मैं ऐसे से अपना नाम जोड़ना चाहूँगा जो अच्छी चीज़ हो। मैं बुरी चीज़ के लिए नेमसेक के लिए भी क्यों रहूँ?
हम्म। हम्म।
आप इस बात को बहुत गहराई से सोचना, जब हम बोलते हैं ना कि नाम के लिए तो हम नाम भी उससे जोड़ना चाहते हैं, अगरचे वो सिर्फ़ नेमसेक के लिए है, जो अच्छी चीज़ है। आप अपना नेमसेक के लिए भी आप इस गंदगी से क्यों जुड़ जुड़ जुड़े रहना चाहती है?
हम्म।
नाम भी आप उससे क्यों जुड़ा रखना चाहती है? कोई अच्छी चीज़ के साथ आप अपना नाम जोड़ के रखिए तो चल जाएगा, अगरचे आप ना फ़ॉलो करें।
अब हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन ऐसी के लिए नेमसेक भी नहीं होना चाहिए।
हम्म, एग्री कर रही हूँ आपकी बात, मैं बोल सकती हूँ इसके ऊपर अगर आप इजाजत दे तो।
जी, बोलिए।
एक्चुअली में कैसा है, जैसे मैंने आपको बोला, मैंने आयशा जी की बात कही थी, जैसे कि पेरेंट्स, और पेरेंट्स कैसे होते हैं ना कि उनके साथ आप अ, हर चीज नहीं शेयर कर पाते हो दिल खोल के। ये ये जो प्लेटफॉर्म मुझे मिला है और ये जो मैंने मैंने जो आपसे बात करने की कोशिश की है, तो मैंने ना बहुत बारीकी से चीजों को देखा, आप समझ सकते होगे the way I have connected with you.
हुँ। हुँ।
मैंने मेरा दिमाग जो लॉजिकल है, मतलब जैसे कि हम सो, ये क्या होगा, कैसे होगा, किधर से, तो मैंने बहुत कोशिश की, मैंने दो तीन बार कमेंट भी किया ताकि मुझे प्लेटफॉर्म ज्वाइन करना था और मुझे बोलना था, इसके लिए मैंने कमेंट किया।
हुँ।
बिकॉज मुझे कोई इलॉजिकल बात नहीं लगी जो भी आपने बयान बताया, जो भी बोला, ठीक है, मुझे सही लगी बात और उसको मैं डिफेंड भी करती हूँ, उसमें कोई दो राय नहीं है।
हुँ।
अ, सच बताओ तो। और भली बात ही मैं वास्तविक वास्तविक वास्तविकता में ये चीज जानती भी हूँ कि चीजें क्या फॉलो करनी चाहिए और क्या नहीं करनी चाहिए, बट पेरेंट्स को समझाना या उनके विरोध जाना इतना आसान नहीं है। और शादी एक ऐसा चीज है ना, जो आपने एक बंदी को भी बोला था, अ, जो सईदा नाम था उनका, सानिया ऐसा नाम था, तो उनसे भी आपने कहा था कि मुस्लिम्स में लड़के जो है कितनी भी लड़कियों के साथ शादी कर सकते हैं और लाइफ पार्टनर एक ऐसी चीज है जो कि गैम्बलिंग है।
हुँ।
दैट्स ट्रू।
I totally agree point, क्योंकि मैं भी उसी उसी इस पे ही हूँ।
hmm.
I am on that peak और घर से शादी के लिए प्रेशर आ रहा है और लाइक लव मैरिज तो घंटा छोड़ ही दो, फर्क ही नहीं पड़ता यहाँ पे।
hmm. हम्म।
यहाँ पे तो पहले तो इन हिंदू मुस्लिम वो बाहर में गया, यहाँ पे किसी पे भरोसा करने लायक ही नहीं, इंसान ही नहीं है।
हम्म। <chuckles>
और वो भी करके देखा कुछ नॉन मुस्लिम बंदों के साथ में भी, तो नहीं है।
हुँ।
मतलब मैं मैं क्यों बोल रही हूँ ना, अब मैं एक फीमेल पॉइंट ऑफ व्यू से भी बोल रही हूँ, रिलीजन पॉइंट ऑफ व्यू से भी बोल रही हूँ, इस्लामिक वे से भी बोल रही हूँ, because this is a platform for that purpose.
हुँ।
Islamic way में तो चलो वही ले लेते हैं, पर्सनल चीज को असाइड कर देते हैं। बट द थिंग is कि वो पेरेंट्स को समझाना बहुत मुश्किल है और उनको आप पूरी तरीके से नहीं कट शट कर सकते, बिकॉज एक डिसीजन और उन उन्होंने कुछ कर लिया, हो गया, पूरी जिंदगी हम खुद को कोसते रहेंगे।
हुँ।
That I am will be in a guilt because my parents are in a old age and I am already, so मैं ऐसा कुछ करनी नहीं चाहती और मैंने कभी किया भी नहीं है।
hmm. हुँ।
एक बात बोलूँ तो फैमिली को लेके चलना पड़ता है, इतना सेंस सेंसेस है मुझ में और सोच समझ के ही सब सब में एक इंस्टिंक्ट होता है कि उसके लिए सही क्या है, गलत क्या है और कौन इंसान कैसा है। तो ये मैं इतना बोलूंगी, इस्लाम में बहुत सारी चीजें जो सही नहीं है, जिसको हम फॉलो नहीं कर सकते एंड वो ह्यूमैनिटी के अगेंस्ट ही है, तो मैं उतनी religious नहीं नहीं।
Thank you so very much Nikhat ji के आपने अ, और I I really want to congratulate you कि आपने गलत को गलत कहा और जो आपकी जो भी पर्सनल लाइफ़ में जो भी आपकी चाहत है, एक अच्छे पार्टनर मिलने की अ, हम तो यही अ, प्रार्थना करेंगे, हालाँकि मैं रिलीजियस नहीं हूँ, मैं ये सब चीज़ में नहीं पड़ता हूँ। बट मैं ये होप करूँगा या मेरी ये तमन्ना रहेगी कि आपको एक अच्छा पार्टनर मिले जिसके साथ आप ज़िंदगी अच्छे से गुज़ार सकें।
लॉयल लॉयल let me हाँ जी, मैं लॉयल ही पर्सन की बात करूंगी क्योंकि कोशिश तो मेरी थी, मैंने ट्राई भी किया एक अच्छा लाइफ पार्टनर नॉन मुस्लिम्स में भी देखने का, let me come to the point, but कुछ नहीं, जो अपनी जात के होते हैं ना वो अपनी जात दिखा के ही चले जाते हैं, मर्द जात अपनी औकात अपनी रख के ही जाते हैं कि भाई हम तो मर्द ही है।
हुँ।
तो वो बहुत घटिया लगता है यार, बहुत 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 बुरा लगता है। और जब आप इमोशंस के साथ किसी की खिलवाड़ करते हो ना, तो
दीदी को एक्चुअली निखत दीदी को एक्चुअली अभी तक जो भी मिला धोखेबाज़ ही मिला, लेकिन पूरी दुनिया धोखेबाज़ नहीं होती है निखत जी। इसी वजह से मैं कह रहा हूँ कि आई होप के आगे जाके कोई आपको एक अच्छा पार्टनर मिल जाए, मेरी तमन्ना यही रहेगी। ख़ैर अ, बहुत-बहुत शुक्रिया जुड़ने के लिए और बहुत अच्छा लगा आपकी बातें सुन के, आपका दिमाग जो है वो उसमें अपंग नहीं लगा हुआ है, ये बड़ी बात है। खुल के जिए, अच्छे से जिए और अ, ख अगरचे आप अपने घरवालों को नहीं बता सकती कि आप इस्लाम को गलत मानती है, आपने इस्लाम को छोड़ दिया, लेकिन ठीक है अ, अपने तक रखिए क्योंकि सेफ्टी ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और कोशिश करिएगा कि कोई भी कट्टर दिमाग या सोच वाले इंसान के साथ आप आगे ना जुड़े।
यस,
बहुत-बहुत शुक्रिया निखत जी।
थैंक यू।
निखत जी के लिए एक यार गुलाब का फूल तो बनता ही है कि जो हकीकत है इन्होंने उसको एक्सेप्ट किया, वरना आप देखते हैं कि जो मोमिना जुड़ती हैं वो कितना उनके अंदर दिमागी अपंग लगा हुआ होता है, क्या-क्या बात को डिफेंड करती है, बच्चों को मार देंगी, ऐसा कर देंगी, वैसा कर देंगी, लेकिन इन्होंने इस तरीके की बातें नहीं की है। और जिसका दिमाग चलता है वो कभी भी गलत को एक्सेप्ट नहीं करता, यही हकीकत है। तो बहुत शुक्रिया निखत जी, आप आई और हमने आपको प्लेटफॉर्म भी दे दिया। दूसरे मोमिन लोग से भी बातें कर ले कर लेते हैं, आप देखते रहिएगा, सुनते रहिएगा हमारा चैनल।
Sure sure.
चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। टाइमलाइन वर्ल्ड हिस्ट्री कह रहे हैं मेरा नाम प्रदीप राणा है, जग में जीत दे, माया दे, साया दे और निरोगी काया दे, मान सम्मान दे, सुख समृद्धि और ज्ञान दे, शांति दे, शक्ति दे, भक्ति भरपूर दे। Thank you so very much timeline भाई। इंदिरा जी कह रहे हैं दीदी आपका इस्लाम से इंसानियत में इस्तकबाल है। बहुत बहुत शुक्रिया सर दीदी की तरफ से। रिया जी बहुत बहुत शुक्रिया। तन्मय भाई कह रहे हैं amazing work, mad respect, hope you stay safe. Thank you भाई। सुदीप सरकार कह रहे हैं छोड़ना नहीं है, बॉम्ब है। हजारी प्रसाद कह रहे हैं प्लीज लाइक और शेयर काफी रो, thank you. एड योर भाई कह रहे हैं अमित sahil भाई राम राम, आप न्यू रसूल हो इनको, thank you so very much add your भाई। मनोज यादव कह रहे हैं sahil है मुझे अल्हम्दुलिल्लाह का मतलब समझा दो। अल्हम्दुलिल्लाह का मतलब होता है all praise be to Allah, सारी की सारी तारीफें सिर्फ अल्लाह ही के लिए। Hazari Prasad thank you so very much. William thank you so very much. Black pink भाई कह रहे हैं आब्बा डाबा जाबा, वो जो अरबी आया था सस्ता अरबी। पीआई कह रहे हैं अल डायरेक्शनु। <laughs> मार्क अस्मीन कह रहे हैं kudos keep it up, thank you. Sandeep Punjabi भाई कह रहे हैं sahil भाई सत श्री अकाल सर, आपको भी सत श्री अकाल। सुरेश मेंबर बने हैं, thank you so very much. चलिए आगे लेके जाते हैं।